नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Civil Doctor में। और आज हम लेकर आए हैं आपके लिए typical section elevation of column. दोस्तों, ये बहुत से इंजीनियर्स को ज़रूरत पड़ता है, इसका जो फ्रेशर्स होते हैं उनको पता नहीं होता है कि हमें Ring का हाइट कहाँ पर कितना रखना है, कहाँ पर हमें लैप कराना है और कहाँ पर हमको जो मेन बार्स होता है कॉलम का कहाँ पर लैप नहीं कराना है। तो आज हम इसके बारे में आपको बताएँगे। यहाँ पर ध्यान से देखिएगा दोस्तों, ये जो आप देख पा रहे हैं ये हमारा टोटल क्या है दोस्तों, यहाँ पर पीसीसी हो रखा है। पीसीसी के ऊपर टोटल जो है रेनफोर्समेंट होना है और इसको जो है राफ्ट का फिलिंग होना है। सपोज कीजिए ये 1500 हाइट का राफ्ट है, only on raft, PCC top to raft का टॉप। ठीक है दोस्तों, तो ये जो कॉलम्स में जो रिंग्स दिए जाएँ ये ऐसे जोन वन में, जोन बी में और जोन ए में, जोन ए जोन ए ये होता है दोस्तों शेयर फोर्स जोन। ठीक है दोस्तों, बीम के हिसाब से, बीम के अकॉर्डिंग ये अगर इसको मैं कुछ ऐसे कर दूं, ये बीम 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 हो जाएगा। तो यहाँ पर जोन ए और जोन ए यानी कि शेयर फोर्स यहाँ पर ज़्यादा होता है, बेंडिंग मोमेंट यहाँ पर ज़्यादा होता है। तो इसी तरीके से दोस्तों सपोर्टिव जोन पर यहाँ पर स्पेसिंग कम देना होता है और उसको कम देने के लिए उसको कैलकुलेट कैसे करते हैं, आइए हम आपको बताते हैं। देखिए दोस्तों ध्यान से, फर्स्ट कह रहा है larger lateral dimension of the member, यानी कि कॉलम का यदि जो गहराई वाला हिस्सा है, ठीक है दोस्तों, यदि वो ज़्यादा है, सपोज कीजिए वो 750 है, पहला कॉलम हाइट यानी कि क्लियर हाइट, यानी कि यहाँ से राफ्ट टॉप से और यहाँ तक ये जो स्लैब आना है ऊपर दोस्तों, यहाँ पर फ्लोर बीम से, इन दोनों के यानी कि फ्लोर बीम के बॉटम से और राफ्ट के टॉप से जो कॉलम का हाइट है वो क्या है, क्लियर हाइट है। सपोज कीजिए दोस्तों वो कितना है, 4 मीटर। ठीक है, तो यदि वो 4 मीटर है और 4 मीटर बाय 6 करेंगे इसको फोर्थ, तो यहाँ पर दोस्तों वैल्यू कितनी आएगी उसको देख लीजिए। और या तो थर्ड दे रखा है 900, यानी कि यहाँ से 900 पर, या फिर जो भी आपकी जो, जो इसमें से ग्रेटेस्ट वैल्यू आएगी, इन तीनों में से जो भी ग्रेटेस्ट वैल्यू आएगी उसको आपको यहाँ पर जोन ए और जोन ए में फॉलो करना है। जोन बी में अदरवाइज जो है गिवन हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो हमको ध्यान रखना होता है टिपिकल सेक्शन में। ऐसे ही हम जो है यहाँ से इस फ्लोर बीम से नेक्स्ट फ्लोर बीम के लिए लेके जाएंगे। तो देखिए दोस्तों, हाफ तो किया है उसने एच बाई टू। ठीक है दोस्तों, यह लैपिंग लेंथ, हाँ, और मोस्ट इंपॉर्टेंट लैप जोन की बात करूँगा। अब लैप कहाँ करना चाहिए दोस्तों, कभी भी बीम में लैप नहीं आना चाहिए। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर जोन ए के बाद बाद इसमें लैप है, लैप जोन। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर जो देख पा रहे हैं आप जोन ए ऊपर उसके बीच में, यानी कि जोन ए जोन ए के बीच में, यानी कि जोन क्या है, जोन बी। तो जोन बी हमारा क्या है, लैप जोन है। ये दोनों हमारे क्या होते हैं दोस्तों, नो लैप जोन। ये हमारे नो लैप जोन है, यहाँ पर लैप नहीं होना चाहिए, यानी कि बीम में जो है हमारे कॉलम का स्टील लैप नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी। तो इसका हमेशा ध्यान रखिएगा दोस्तों। इसे कहा जाता है नो लैप और no lap zone, lap zone और नो लैप जोन, ठीक है दोस्तों। और जो हमारे स्ट्रिप्स की हाइट होती है, वर्टिकल टाइज की हाइट होती है, वो जोन ए और जोन बी कि मैंने आपको बताया जोन ए की कहाँ से कंसिडर करेंगे, जो कि लार्जर होगा, और जोन बी हमारा गिवन होता है और वो भी हम कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इसी के साथ अपनी वीडियो को अलविदा करते हैं दोस्तों। अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपको और इससे अच्छा बताएंगे इसके बारे में, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अलविदा चाहेंगे हम अपनी वीडियो में। नमस्कार दोस्तों।